Hello friends, welcome to Roshan ki class यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों के लिए एक छोटी सी बात यहाँ पे कहना चाहूँगा, जिससे भविष्य में आप लोगों का समय बचेगा। आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बोलते हैं कि इस प्रकरण के ऊपर इस क्लास का, इस सब्जेक्ट का लेसन प्लान बनाइए, तो मैं आप लोगों से बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल पे आप जाइएगा, वहाँ पे प्लेलिस्ट में आप जाइएगा, वहाँ पे देखिएगा कि अलग-अलग सब्जेक्ट का अलग-अलग प्लेलिस्ट मैंने बना रखा है। हिंदी का, साइंस का, सोशल साइंस का, मैथ का, इंग्लिश का, कंप्यूटर का, और आप लोगों के लिए वहाँ पे उर्दू का भी अलग से प्लेलिस्ट है। अगर आप लोग को कोई भी प्रकरण, किसी भी प्रकरण के ऊपर किसी भी क्लास की वीडियो चाहिए तो एक बार जाके उस प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए, सर्च कर लीजिए। हो सकता है जो आप जिस वीडियो की आप डिमांड कर रहे हैं वहाँ पे ऑलरेडी वहाँ पे अपलोडेड हो, जिससे आप लोगों का समय बचेगा। अगर फिर भी वहाँ पे अगर आप लोगों को आपके प्रकरण के ऊपर वीडियो ना मिले तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसको 24 से 48 घंटे के अंदर अपने चैनल Roshan Ki Class के माध्यम से आप तक वो वीडियो पहुँचाने की कोशिश करूँगा। और जिसके लिए सिर्फ आपको इतना करना है कि Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन यानी कि घंटे के बटन को दबा दीजिए, जिससे मैं आप लोगों के लिए जो वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो दोस्तों आप देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो में सबसे पहले आप देख सकते हैं पाठ्य योजना ऊपर लिखनी होती है, पाठ्य योजना संख्या। तो हमारी आज की वीडियो की पाठ्य योजना संख्या है 25। विद्यालय का नाम लिखना होता है जिस विद्यालय में आप लेसन प्लान पढ़ाने के लिए जा रहे हैं। क्लास है हमारी आज की यानी कि कक्षा है पाठ्य योजना की 9, वर्ग है अ, विषय है विज्ञान का, उप विषय है भौतिक विज्ञान का, कालांश है द्वितीय, अवधि है 40 मिनट की और दिनांक आपको यानी कि यहाँ पे डेट लिखना है आपको जिस दिन आप लेसन प्लान पढ़ाने के लिए विद्यालय में जाएंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं प्रकरण हमारा है बल तथा गति के नियम। प्रकरण के बाद हम चलते हैं अपने सामान्य उद्देश्य की तरफ। सामान्य उद्देश्य में आपको मैं लगभग सभी वीडियोज में बताता हूँ कि सामान्य उद्देश्य में आपको विषय और उप विषय को पढ़ाने से बच्चों में किन किन चीज़ों का विकास होगा, उससे रिलेटेड यहाँ पे पॉइंट लिखना होता है। यहाँ पे मिनिमम आप 4 से 5 पॉइंट लिख सकते हैं और मैक्सिमम 8 से 10 पॉइंट भी सामान्य उद्देश्य में लिखा जा सकता है। पहला पॉइंट है यहाँ पे छात्रों में विज्ञान विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना। दूसरा पॉइंट है छात्रों में क्रमबद्धता की आदत डालना। तीसरा पॉइंट है छात्रों में स्वावलंबन तथा क्रमानुसार प्रश्नों को हल करने की क्षमता का विकास करना। चौथा पॉइंट है कार्य करके सीखने तथा सूक्ष्म निर्णय लेने की क्षमता का विकास करना। और पांचवा पॉइंट है छात्रों में परिशुद्धता तथा स्पष्टता का विकास करना। उसके बाद हम चलते हैं अपने विशिष्ट उद्देश्य की तरफ पाठ्य योजना के। विशिष्ट उद्देश्य में लगभग यहाँ पे 4 पॉइंट लिखा, लिखा गया है, आप मिनिमम 3 पॉइंट भी लिख सकते हैं और मैक्सिमम 5 से 6 पॉइंट भी लिखा जा सकता है विशिष्ट उद्देश्य में। विशिष्ट उद्देश्य में वो पॉइंट लिखे जाते हैं जैसे आपका आज प्रकरण है बल तथा गति के नियम, तो उसको पढ़ाने से बच्चों में किन किन चीज़ों का विकास होगा, यहाँ पे विशिष्ट उद्देश्य में उन पॉइंट को लिखा जाता है। यहाँ पे देख लीजिए, पहला पॉइंट है छात्रों को बल क्या है इससे अवगत कराना। दूसरा पॉइंट है छात्रों को बल के विभिन्न स्वरूपों के बारे में बताना। तीसरा पॉइंट है छात्रों को गति के नियम से परिचित कराना।
और चौथा पॉइंट है छात्रों को बल तथा गति के नियमों की दैनिक जीवन में उपयोगिता को बताना। ये था विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य के बाद हम चलते हैं अपने लेसन प्लान के शिक्षण सहायक सामग्री की तरफ। शिक्षण सहायक सामग्री में वो सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी जाती हैं जिनकी सहायता शिक्षक शिक्षण कार्य करने करते समय चालीस मिनट की क्लास में लेता है। तो यहाँ पे चौक का वो हेल्प लेता है, डस्टर का लेता है, लपेट श्यामपट्ट का लेता है, चार्ट का लेगा। चार्ट यहाँ पे आप लोगों को जो गति और बल और गति के नियम है उसको यहाँ पे आप बना के ले जा सकते हैं कि बल किसे, बल को परिभाषित कर सकते हैं उस पर और गति के नियम को भी परिभाषित कर सकते हैं उस चार्ट पे, जिससे उसको बच्चे देख के अच्छे से सीख सकते हैं। उसके बाद एक आता है संकेतक, जिसके द्वारा आप संकेत करके चार्ट पे बताते हैं कि इस चीज़ को आप अभी बता रहे हैं। इन सब चीज़ों को यहाँ पे शिक्षण सहायक सामग्री में लिखा जाता है। उसके बाद आता है पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में आपको लिखना है छात्रों को बल तथा गति की सामान्य जानकारी है। इसके बाद हम चलते हैं अपने पूर्व ज्ञान के बाद प्रस्तावना की तरफ। प्रस्तावना पे चलने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट और करना चाहूँगा कि अगर आप लोग इंस्टाग्राम पे हैं तो Roshan Ki Class इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर लीजिएगा, जिससे मैं वहाँ पे भी आप लोगों के लिए कोई भी इन्फॉर्मेशन अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब चलते हैं प्रस्तावना प्रश्न की तरफ। प्रस्तावना प्रश्न में आप देख सकते हैं तीन कॉलम बनते हैं यहाँ पे, क्रम संख्या, छात्राध्यापक कथन और छात्र छात्रा क्रिया। इसमें आपको क्रम संख्या में क्रम संख्या लिखनी होती है, जिसका यहाँ पे छात्राध्यापक कथन में प्रश्न पूछना होता है उस क्रम क्रमानुसार, और उसकी जो उसका उत्तर होगा वो छात्र छात्रा क्रिया में छात्र छात्रा देंगे। इसमें छात्राध्यापक ऐसे प्रश्न पूछता है जिसके उत्तर बच्चे छात्र छात्रा अपने पूर्व ज्ञान का यूज करके देते हैं। यहाँ पे देख लीजिए मिनिमम आप तीन प्रश्न पूछ सकते हैं, मैक्सिमम पाँच प्रश्न या छः प्रश्न भी पूछा जा सकता है इसमें। इसमें देख लीजिए पहला प्रश्न है, विद्यालय में के कक्षा में आप किस रास्ते से प्रवेश करते हैं, तो बच्चे बता देंगे दरवाजे से। दूसरा प्रश्न है, दरवाज़ा खोलने के लिए कौन सी क्रिया करनी पड़ती है, तो बच्चे बता देंगे धक्का लगाना पड़ता है। फिर तीसरा यहाँ पे प्रश्न बच्चों से पूछेंगे आप, धक्का लगाने के लिए क्या करना पड़ता है, तो बच्चे बताएंगे बल लगाना पड़ता है। और लास्ट में चौथा प्रश्न यहाँ पे बल किसे कहते हैं, तो बच्चे इसका उत्तर नहीं दे पाएंगे, ये तो हो जाएगा ये समस्यात्मक प्रश्न। एक बार मैं आप लोगों को फिर से यहाँ पे प्रस्तावना प्रश्न दिखा देता हूँ, देख लीजिए ध्यान से। उसके बाद प्रस्तावना प्रश्न के बाद हम चलते हैं अपने उद्देश्य कथन की तरफ। उद्देश्य कथन में आपको लिखना है यहाँ पे, छात्रों आज हम लोग विज्ञान नामक पाठ्य पुस्तक के बल तथा गति के नियम पाठ का अध्ययन करेंगे। अब उद्देश्य कथन के बाद हम चलते हैं अपने लेसन प्लान के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट प्रस्तुतिकरण की तरफ। यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए एक और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि फेसबुक पेज पे अगर फेसबुक पे हैं तो आप Roshan Ki Class फेसबुक पेज को भी लाइक कर दीजिएगा, जिससे मुझे भी थोड़ी बहुत मोटिवेशन मिलती रहे दोस्तों, जिससे मैं आप लोगों के लिए रेगुलर बेसिस पे और अच्छी अच्छी वीडियो यहाँ पे अपलोड कर सकूँ। अब देखिए यहाँ पे प्रस्तुतिकरण, प्रस्तुतिकरण को आपको इस बीच के पेज पे लिखना होता है, दो पेजों को जहाँ पे मिलते हैं ऐसे पेज पे लिखना होता है, क्योंकि प्रस्तुतिकरण काफ़ी इसमें पाँच कॉलम होते हैं तो एक पेज पे नहीं लिखा जा सकता, तो बीच पे, बीच के पेज पे लिखिए जिस पे आपको सारी चीज़ें एक पेज पे दिख, दिखाई दे। यहाँ पे देख लीजिए सबसे पहले प्रस्तुतिकरण इस तरीके से हेडिंग मैं आप लोगों को जूम करके दिखा देता हूँ। प्रस्तुतिकरण में इस तरीके से हेडिंग लिखना है आपको सबसे पहले।
उसके बाद पहला कॉलम यहाँ पे बनता है शिक्षण बिंदु का, दूसरा कॉलम बनता है छात्राध्यापक कथन का, तीसरा कॉलम बनता है छात्र छात्रा क्रिया का, चौथा कॉलम बनता है शिक्षण विधियों का और पांचवा कॉलम बनता है यहाँ पे श्यामपट कार्य का। यहाँ पे देख लीजिए सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है वो छात्राध्यापक कथन होता है और शिक्षण बिंदु सबसे पहला जो यहाँ पे कॉलम होता है उसमें वो पॉइंट लिखा जाता है जिसकी व्याख्या छात्राध्यापक कथन में छात्राध्यापक करता है। तो यहाँ पे शिक्षण बिंदु में सबसे पहला पॉइंट है बल। यहाँ पे छात्राध्यापक उसकी व्याख्या करता है, बल वह धक्का है वह खिंचाव है जो किसी वस्तु के स्थिति में परिवर्तन के लिए आवश्यक है। बल आकर्षण यानी कि खींचना जिसको कहते हैं आकर्षण को, तथा अपकर्षण यानी धक्का देना, दो प्रकृति के होते हैं। और यहाँ पे छात्र छात्रा क्रिया में आपको लिखना है, छात्र छात्रा ध्यानपूर्वक सुनेंगे वह देखेंगे। ये शिक्षण विधि में व्याख्यान दे रहे थे आप तो व्याख्यान विधि हो जाएगी। और श्यामपट कार्य पे आपको लिखना है, बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण। बल को हम एफ से यहाँ पे डिनोट करते हैं, द्रव्यमान को यम से और त्वरण को ए से, तो यह बराबर एम ए होता है। लगभग सभी लोगों को इस फार्मूले को पता होगा। उसके बाद हम चलते हैं अपने शिक्षण बिंदु के दूसरे पॉइंट की तरफ, बल के प्रकार। सामान्यतः बल दो प्रकार के होते हैं, संतुलित बल तथा असंतुलित बल। उसके बाद आता है यहाँ पे नीचे शिक्षण बिंदु में तीसरा पॉइंट, गति के नियम। यहाँ पे देख लीजिए न्यूटन ने गति के तीन नियम दिए थे, प्रथम नियम, द्वितीय नियम तथा तृतीय नियम। प्रथम नियम में आपको लिखना है प्रत्येक वस्तु स्थिर अवस्था या सरल रेखा में एक समान गति की अवस्था में बनी रहती है जब तक उस पर बाह्य बल न लगे। इसे जड़त्व का नियम भी कहते हैं प्रथम नियम को। छात्र छात्रा क्रिया में आपको लिखना है छात्र छात्रा ध्यानपूर्वक सुनेंगे। ये भी व्याख्यान विधि थी तो ये यहाँ पे व्याख्यान विधि लिख दीजिए। और ऊपर यहाँ पे देख लीजिए एफ बराबर एम ए पढ़ चुके हैं आप। उसके बाद एस आई यूनिट जो होता है यहाँ पे बल का, उसका मात्रक होता है न्यूटन। और उसके बाद एफ बराबर एम ए होता है, हम जानते हैं ए बराबर होता है V minus U upon T. ये सारी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ ये श्यामपट पे आपको करनी है। अब ए की जगह पे आप V minus U upon T लिख देंगे तो यह बराबर हो जाएगा M V minus U upon T. इसके बाद देख लीजिए उस एम का अंदर गुणा करेंगे तो यह बराबर M A minus M U M V minus M U upon T हो जाएगा। पी बराबर होता है एम वी, यहाँ पे देख लीजिए तो यहाँ पे हो जाएगा एफ बराबर P two minus P one upon T. P two minus P one को हम डेल्टा पी कह देते हैं तो एफ बराबर डेल्टा पी अपॉन टी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे प्रथम नियम बता चुका हूँ मैं आप लोगों को, द्वितीय नियम दिखा देता हूँ। द्वितीय नियम में देख लीजिए यहाँ पे लिखा है न्यूटन का द्वितीय नियम, वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर लगे हुए बल के बराबर होता है। और तीसरा नियम है यहाँ पे प्रत्येक क्रिया की सदैव बराबर एवं विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। बल का एसआई मात्रक न्यूटन तथा अथवा द्रव्यमान गुणे त्वरण या फिर इसको कह सकते हैं किग्रा मीटर सेकेंड स्क्वायर। तो ये था हमारा आज का लेसन प्लान का प्रस्तुतिकरण। आप लोगों को पूरा फिर से आप देख लीजिए, प्रस्तुतिकरण पे एक बार पूरा देख लीजिएगा, वीडियो को रोक के भी आप देख सकते हैं अगर आप लोगों को देर मतलब देखने में दिक्कत हो रही हो इसको तो। और उसके बाद हम चलते हैं अपने लेसन प्लान के प्रस्तुतिकरण के बाद हम चलते हैं अपने लेसन प्लान के पुनरावृत्ति प्रश्न की तरफ।
यहाँ पे देख लीजिए, अगर आप ट्विटर पे भी हैं तो आप ट्विटर पे भी Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को वहाँ पे उसका पेज बना हुआ है, उसको फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद देख लीजिए, यहाँ पे हमारा आता है पुनरावृत्ति का प्रश्न। पुनरावृत्ति का प्रश्न यहाँ पे आप देख सकते हैं, पुनरावृत्ति के प्रश्न के नीचे मूल्यांकन का प्रश्न लिखा गया है और पुनरावृत्ति के प्रश्न में भी प्रश्नों की संख्या लगभग समान होती है और मूल्यांकन के प्रश्नों में भी प्रश्नों की संख्या समान होती है और प्रश्नों का जो कठिनाई का लेवल होता है वो भी समान होता है। तो काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं बच्चे कि दोनों को अलग अलग हेडिंग के अंतर्गत क्यों लिखा जाता है इन प्रश्नों को। तो मैं आप लोगों को लगभग सभी वीडियो में बताता हूँ कि पुनरावृत्ति का जो प्रश्न होता है वो बच्चों के ऊपर केंद्रित होता है और मूल्यांकन का जो प्रश्न होता है वो शिक्षक के ऊपर केंद्रित होता है। पुनरावृत्ति के प्रश्न में आपको बच्चों से प्रश्न पूछना होता है जिससे उनका ध्यान इधर उधर न भटके, पढ़ाई की तरफ लगा रहे। चालीस मिनट की क्लास है, बच्चों का ध्यान इधर उधर भटकने लगता है। इन ये प्रश्न बीच बीच में पूछते रहने चाहिए जिससे उनका ध्यान पढ़ाई की तरफ लगा रहे। यहाँ पर देख लीजिए, पहला प्रश्न है त्वरण किसे कहते हैं और दूसरा प्रश्न है बल किसे कहते हैं। अब इसके बाद हम चलते हैं मूल्यांकन के प्रश्न की तरफ। मूल्यांकन के प्रश्न में आप मिनिमम एक से दो प्रश्न पूछ सकते हैं और मैक्सिमम तीन से चार प्रश्न भी इसमें पूछा जा सकता है। और मूल्यांकन के प्रश्न में शिक्षक अपना मूल्यांकन करता है कि जिसने आज की क्लास में जो पढ़ाया है वो कितने अच्छे तरीके से पढ़ाया है कि बच्चों को, अगर बच्चे उसके सभी प्रश्नों का उत्तर दे लेते हैं तो उसको ये पता चल जाएगा कि उसके पढ़ाने का तरीका अच्छा है, बच्चों को समझ में आ रहा है। अगर बच्चों को प्रश्न समझ में नहीं आ रहे हैं, उसका उत्तर नहीं दे पा रहे हैं, तो उसके पढ़ाने के तरीके में कुछ कमी है, उसको अपने पढ़ाने के तरीके में कुछ सुधार करने की ज़रूरत है। यहाँ पे आप पहला प्रश्न देख लीजिए, पूछा गया बल कितने प्रकार के होते हैं और दूसरा प्रश्न है बल का एसआई मात्रक क्या होता है। अब मूल्यांकन के प्रश्न के बाद हम चलते हैं अपने गृह कार्य की तरफ। गृह कार्य में आपको बच्चों को होमवर्क, गृह कार्य को इंग्लिश में होमवर्क कहा जाता है, सभी को पता होगा। और गृह कार्य में जिस हिसाब से आपने चालीस मिनट की क्लास में पढ़ाया होगा उसी से रिलेटेड यहाँ पे प्रश्न दिया जाता है। अगर ज़्यादा पढ़ाया आपने तो तीन से चार प्रश्न भी दे सकते हैं। अगर ज़्यादा नहीं पढ़ाया चालीस मिनट की क्लास में तो एक प्रश्न काफ़ी है बच्चों के लिए घर से करके लाने के लिए। तो यहाँ पे बच्चों को बोल दीजिए कि मैं एक प्रश्न बोलूँगा जिसको आपको कल घर से लिख के अपनी कॉपी में लेके आना है। यहाँ पे देख लीजिए, प्रश्न है गति के कितने नियम हैं तथा किसी एक नियम की व्याख्या कीजिए। तो गृह कार्य के बाद हमारा आज का लेसन प्लान यहाँ पे समाप्त होता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching this video. और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए, जिससे मुझे कुछ मोटिवेशन मिलता रहे आप लोगों को के लिए, और मोटिवेट होऊंगा तो और अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दिया करिए, जिससे उनकी भी कुछ हेल्प हो सके फ्रेंड। और सबसे पहले एक काम करिए कि Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।